दोस्तों, क्या आपको पता है कि अकाउंटिंग के golden rules क्या हैं? हमारे जो भी अकाउंट्स होते हैं वो तीन टाइप्स के होते हैं, पर्सनल, रियल और नॉमिनल अकाउंट्स। पर्सनल account का रूल होता है debit the receiver, credit the giver. इसका मतलब है कि पाने वाले को डेबिट करें और देने वाले को क्रेडिट। इसे हम इस तरह भी समझ सकते हैं कि उस पर्सन के account को डेबिट करें जिसे बिजनेस से कुछ मिल रहा है और उस पर्सन के account को क्रेडिट करें जो बिजनेस को कुछ दे रहा है। दूसरा हमारा होता है रियल अकाउंट्स। इसका रूल है debit what comes in, credit what goes out. जब भी बिजनेस में कोई प्रॉपर्टी आती है तो उसे डेबिट करते हैं और जब भी बिजनेस से कोई प्रॉपर्टी जाती है तो उसे क्रेडिट करते हैं। थर्ड नॉमिनल अकाउंट्स का रूल है debit all expenses and losses, credit all incomes and gains यानी प्रॉफिट। बिजनेस के जो भी खर्चे या लॉस होते हैं यानी हानि होती है उनके account को डेबिट करते हैं और जो भी इनकम या गेन होते हैं यानी कि प्रॉफिट होते हैं उन्हें क्रेडिट किया जाता है।